नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में ट्राइडेंट को डिस्कस करेंगे। क्योंकि ट्राइडेंट की तेजी जो है फोर फोर्टी फाइव पॉइंट टू की क्लोजिंग रही और ये देखेंगे तो लगभग फोर परसेंट की तेजी। आखिर ये तेजी क्यों रही, आगे के ट्रेंड न्यूज को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे। पास्ट वन मंथ के नेग्लिजिबल ट्रेंड रहे, सिक्स मंथ में ठीक ठाक रिटर्न रहा है। वन मंथ में देखेंगे तो बिटवीन 48 टू 44 के बीच में ही स्टॉक कंसोलिडेट करते दिख रहा है। रिसेंट के इंडिविजुअल ना ही कोई बड़े अनाउंसमेंट हैं और ना ही कोई बड़ी न्यूज है, सभी कॉमन न्यूज ही ट्रेंड करते इस स्टॉक में दिख रहा है। लेकिन इस समय टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो आप क्या पाएंगे कि अपना जो इसका सेक्टर है, जो सेक्टर इंडिया निफ्टी कंजम्पशन है, उसको अंडर परफॉर्म कर रही है। डिलीवरी देखें तो डिलीवरी ठीक ठाक है। अब इस स्टॉक के चार्ट को देखेंगे, चार्ट को देख करके क्या समझ आता है, यहां से ट्रेंड कंटिन्यू हुआ और यहां पे इसने एम पैटर्न बना करके ब्रेकडाउन करा, लेकिन इस एम पैटर्न के ब्रेकडाउन पे यहां बना हैमर और हैमर का लो यानी 41 हमारे लिए शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए हो जाएगा एसएल। लेकिन जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उनके लिए, जो फ्रेश बायर हैं उनको 50 के ऊपर ही बाइंग करना चाहिए, क्योंकि ये एम पैटर्न का कंसोलिडेट जोन है। अब ये ट्रेंड कंटिन्यू कब करेगा, ये एम पैटर्न यहां से डब्ल्यू पैटर्न बन जाएगा और इस सप्लाई को झेलना पड़ेगा। 50 को ब्रेकआउट करे तो 72 और 90 जैसा लेवल दिखेंगे, लेकिन वीकली क्लोजिंग इसके ऊपर चाहिए। इस कंसोलिडेट जोन को इग्नोर करें, एक बार रेंज से बाहर आ जाने दें, फिर एक बेटर ट्रेंड को आप कैप्चर कर पाएंगे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इग्नोर करें, medium to long term investor के लिए एक अपॉर्चुनिटी दिख।